आहीं देखते हैं क्लास थर्ड के बच्चों ने किस तरीके से क्राफ से बोर्ड मेकिंग कर उन पर नमबर्स को लिख कर इंटरनेशनल और रोमन अंगों को किस तरीके से खेल खेल में जानना सीखा ममतमेंग की क्लास में चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से बच्चों नहीं आसानी से इस मैथ एक्टिविटी को ग्रहन करेंगे तो बच्चों आज हम सब्जेक्ट गड़ित में मैथ एक्टिविटी करेंगे जैसे हमने अभी अपना पाट आठ था रेखाएं उसमें नाप सीखा था इंच और सेंटिमीटर का तो मैंने आज आपको एक्टिविटी अभी करवाई है नाप की कि आपको एक गट्टा काटना था जिसकी चौड़ाई थी तीन सेंटिमीटर थी वो दस इंच थी के आपने आपको पढ़ाया था अंक पढ़ाया था अब यह देखे यह नमबर हमें जो लिखा है कणा जिखा जाख कि इसको हम कहते हैं अंतराश्ट्य अंक इसको क्या कहते हैं यह अंक है किसी के पास आए गौसिया आए आए गौसिया दिखाए देखो बैटो बच्चो यह है अंतराश्ट्य अंक कौन सा है अंक एक यह कौन सा एक है अंक एक अंतराश्ट्य अंक एक अब इसी से मिलता हुआ यह रोमन नंग है यह मिलता हुआ पॉन सा अंग है यह किसी के पास वेरी गुड़ अरध्या के पास है अरध्या यह देखिए यह रोमन नंबर का एक है यह कौन सा नंबर का रोमन नंबर का कौन सा अंग है यह अंतराश्ट्य नंबर का अंतराश्ट्य नंबर है और यह देखे ए और यह रोमन नंबर का एक है रोमन अंक का एक है यह कौन सा अंक है अंतराश्य एक और यह कौन सा एक अंक है तो किसी के पास ये अंख है अई वाँ माहिन आईए आईए माहिन जल्दी से ये देखिए ये अंतराश्य अंक का अंक दो है ये कौन सा अंक है अंतराश्य अंक का अंक दो ठीक है अब हम यहाँ पर रोमन नंबर का दो लिखेंगे ये देखें ये रोमन नंबर का दो है. ये रोमन नंबर है किसी के पास? Very good. आइए रिया, दिखाईए. अब देखें, ये अंतराष्ट्य अंग का दो है और ये रोमन अंग का दो है. ये दोनों समान हैं, लेकिन इनकी लिखावड देखिकितनी अलाग अलाग हैं अलाग अलाग और यही आपको पहचानना है कि अंतराशरिय अंख कैसे लिखे जाते हैं और रोमन अंख कैसे लिखे जाते हैं पहचान लिया A very good ख्लैप फॉर रियान माहिन